तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Qawaid यानी कि Urdu grammar में fail mazi को पढ़ने वाले हैं। फ़ेल क्या है इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को ऑलरेडी बता भी चुकी हूँ। फ़ेल पास वाला ये फ़ेल नहीं है। उर्दू में फ़ेल किसे कहते हैं ऑलरेडी आप लोग जानते हैं। फ़ेल यानी कि वर्ब, इंग्लिश में कहते हैं वर्ब और हिंदी में कहते हैं क्रिया। और फ़ेल को ज़माना के लिहाज से तीन भागों में बांटा गया है। ज़माना किसे कहते हैं ये भी मैं आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। अगर नहीं देखें इसका पहले वाला वीडियो तो ज़रूर देख लीजिएगा, सारा कन्फ्यूज़न क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ज़माना यानी कि टेंस। ज़माना के जिस तरह टेंस के तीन प्रकार होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, उसी तरह उर्दू में ज़माना के भी तीन टाइप होते हैं, माजी, हाल और मुस्तकबिल। ठीक है, तो इसीलिए ज़माना के लिहाज से फ़ेल को यानी कि क्रिया को, काम को तीन भागों में बांटा गया है। जो काम पास्ट में हो चुका है यानी कि माजी में हो चुका है उस काम को कहते हैं fail mazi. जो fail mazi में हो चुका है उस फ़ेल को क्या कहते हैं, fail mazi. और जो फ़ेल, जो क्रिया, जो काम अभी हाल में हो रहा है, अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, तो ये क्रिया, ये काम, पढ़ाने का काम क्या कहलाएगा, फ़ेल हाल कहलाएगा। और जो फ़ेल आने वाले समय यानी कि मुस्तकबिल में किया जाएगा, फ्यूचर में किया जाएगा, उस फ़ेल को कहा जाता है फ़ेल मुस्तकबिल। तो ये तीनों चीज़ें मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ये तीनों पॉइंट, सारा टॉपिक इसके पहले वाले वीडियो में कवर करा चुकी हूँ। आज के इस वीडियो में हम लोग डीपली समझने वाले हैं fail mazi को। Fail mazi तो जानते ही हैं। Fail mazi मतलब वैसा फ़ेल, वैसा काम, वैसा क्रिया जो कि माजी यानी कि पास्ट में हो चुका है, गुजरे हुए समय में हो चुका है, उस तरह के फ़ेल को कहते हैं fail mazi. तो fail mazi को समझेंगे, क्या समझेंगे fail mazi में कि fail mazi के कितने टाइप होते हैं, इसकी कितनी किस्में हैं और हर एक एक किस्मों को, हर एक एक टाइप को एकदम डीपली समझने वाले हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Fail mazi इसकी छः किस्में हैं, याद रखिएगा। कितनी किस्में? छः किस्में यानी कि छः टाइप होता है। पहला है Mazi mutlaq, दूसरा है Mazi qareeb, तीसरा है Mazi baeed, चौथा है mazi istimurari और पांचवा छठा भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। सबसे पहले बोर्ड पर चार ही टाइप हटा तो चार ही टाइप लिखी हूँ, पांचवा और छठा मैं बोर्ड मिटाकर आगे बताऊंगी। तो सबसे पहले इन चारों टाइप को एक एक करके समझ लेते हैं और ध्यान में रखिएगा, यहाँ से आप लोगों के एग्ज़ाम में हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। हंड्रेड परसेंट गारंटी ठोक कर मैं बोल रही हूँ कि इस साल भी पूछेगा और हर साल पूछा जाता है। अगर आप लोगों के पास प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है टेंथ या फिर ट्वेल्थ क्लास का, तो आप लोग उठा कर देखिए, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि फेल फेल बाबा आए ही ना। क्वेश्चन पेपर में फेल बाबा का आना ही है, मतलब fail mazi, फेल आ, हाल या फिर फेल मुस्तकबिल से क्वेश्चन रहता ही, फेल से तो रहता ही है, हंड्रेड परसेंट है। ठीक है, इसीलिए ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और इसीलिए आप लोग बिना स्किप किए अंत तक वीडियो को देखिएगा और हर एक एक पॉइंट को समझिएगा, ताकि आप लोगों के एग्जाम में एक भी क्वेश्चन fail mazi या फिर फेल से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आप छोड़ करना है। ठीक है, चलिए समझते हैं। सबसे पहला जो टाइप है fail mazi का, Mazi mutlaq। किसे कहते हैं Mazi mutlaq? उस तरह के फेल, उस तरह का काम जिसका ख़त्म होना मालूम ही ना हो, वैसे तो आप लोग को पता है ना fail mazi जो काम गुजरे हुए वक्त में हो चुका हो, तो इसी का एक टाइप है Mazi mutlaq, यानी कि वैसा काम जो ख़त्म तो हो चुका है, यानी कि गुजरे हुए वक्त में हो चुका है वो काम, लेकिन पता नहीं है कि वो काम कब ख़त्म हुआ है, अभी ख़त्म हुआ है कि बाद में ख़त्म हुआ है। तो उस तरह के फ़ेल, उस तरह के काम को कहते हैं क्या, Mazi mutlaq। Fail का ख़त्म होना मालूम ना हो। जैसे कि महमूद आया, एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। महमूद आया, पता नहीं है कि अभी आया महमूद की पहले आया था, ये नहीं ना पता है, सिर्फ महमूद आया, महमूद अभी आया कि बहुत पहले आया ये नहीं पता है, सिर्फ महमूद आया। तो महमूद आया क्या हो जाएगा, Mazi mutlaq, यानी कि काम तो हुआ है, आने का काम हुआ है, लेकिन अभी हुआ है कि बहुत पहले हुआ है ये नहीं पता है। तो इस तरह के काम को, ये आने का जो काम है, इस तरह का काम महमूद आया, ये क्या हो जाएगा, Mazi mutlaq कहलाएगा। ठीक है, उसी तरह साजिद गया, अभी गया कि बाद में गया, बहुत पहले जा चुका है ये नहीं पता है, सिर्फ साजिद गया, तो इसको क्या बोलेंगे, Mazi mutlaq कहेंगे। उसी तरह है मैंने देखा, तो मैंने अभी देखा कि बहुत पहले देखा, कब देखा नहीं ना पता है, तो मैंने देखा क्या हो जाएगा, Mazi mutlaq हो जाएगा। उसी तरह उसने कहा, तुमने कहा, वे लोग देखें, ठीक है, तो ये सारा चीज़ Mazi mutlaq कहलाएगा। I hope आप लोगों को Mazi mutlaq समझ में आ गया। अगर Mazi mutlaq समझ में आ गया ना तो ये सारा टाइप जो है ना आसानी से समझ में आएगा, क्योंकि सारा टाइप जो है ना Mazi mutlaq से ही रिलेटेड है। और हर एक एक टाइप को पहचानने का ट्रिक बताऊंगी आप लोगों को, हंड्रेड परसेंट परफेक्ट ट्रिक। मतलब क्या बताऊं, अगर आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा ना फेल से रिलेटेड, माजी, fail mazi या फिर फेल हाल से रिलेटेड, तो आप एक भी क्वेश्चन छोड़ कर नहीं आएंगे, क्योंकि मैं आप लोगों को ट्रिक बताने वाली हूँ पहचानने का। चलिए देखिए, दूसरा है Mazi qareeb। Mazi qareeb किसे कहते हैं, मतलब fail mazi qareeb। देखिए fail mazi है ना, fail mazi की टाइप पढ़ रहे हैं तो fail mazi mutlaq इस तरह आप पढ़िए। यहाँ पर मैं स्टार्टिंग में फेल नहीं लिखी हूँ, ठीक है, क्योंकि हम लोग फेल ही पढ़ रहे हैं। Fail mazi mutlaq ये टो, इसका टोटल नाम है। इसको क्या बोलेंगे, Mazi mutlaq को सिर्फ Mazi mutlaq नहीं, fail mazi mutlaq आप लोग कहेंगे। उसी तरह fail mazi qareeb, क्योंकि fail mazi की किस्में पढ़ रहे पढ़ रहे हैं ना हम लोग, तो fail mazi mutlaq, fail mazi qareeb, ठीक है ना। तो fail mazi qareeb किसे कहते हैं, उस तरह के फेल को जिसको ख़त्म हुए ज़्यादा देर ना हुआ हो, यानी कि वह काम जिसको बीते हुए, जिसको ख़त्म हुए ज़्यादा देर नहीं हुआ है, ज़्यादा समय नहीं हुआ है, उस तरह के फेल, उस तरह के काम को कहा जाता है fail mazi qareeb। याद रखिएगा, fail mazi qareeb यानी कि अभी करीब ही है, मतलब ख़त्म हुए ज़्यादा देर नहीं हुआ है, करीब में मतलब ज़्यादा देर नहीं हुआ है जिस काम को ख़त्म हुए, उस तरह के काम को, उस तरह के फेल को fail mazi qareeb कहते हैं। एग्जाम्पल लेकर देखते हैं।
महमूद आया है, पता चल गया ना कि महमूद अभी अभी आया है, महमूद अभी अभी आया है मतलब अभी काम हुआ है, ज़्यादा देर अभी नहीं हुआ है इस काम को हुए, काम तो हो गया है, आने का काम हो गया है, महमूद आ चुका है, लेकिन महमूद आया है यानी कि अभी आया है, काम को ख़त्म हुए ज़्यादा देर नहीं हुआ है, तो महमूद आया है, ये क्या हो जाएगा, fail mazi qareeb हो जाएगा। उसी तरह साजिद गया है, fail mazi qareeb, क्योंकि साजिद गया यानी कि अभी गया है, ठीक है। मैंने देखा है, मैंने देखा है मतलब अभी देखा है, तो ये हो जाएगा वगैरह वगैरह जितने भी सेंटेंस है जिससे पता चले कि फ़ेल अभी अभी ख़त्म हुआ है, काम अभी अभी ख़त्म हुआ है, ज़्यादा देर नहीं हुआ ख़त्म हुए, तो उस तरह के फ़ेल को fail mazi qareeb कहेंगे, ठीक है। स्टार्टिंग में आप लोग फ़ेल लगा दीजिएगा, मैं फ़ेल लगाना भूल गई। Fail mazi qareeb, fail mazi mutlaq, fail mazi qareeb और ये fail mazi baeed, ठीक है। Fail mazi baeed उस फ़ेल को कहते हैं जिस जिस काम को, जिस फ़ेल को ख़त्म हुए बहुत देर हो चुका हो, उस तरह के काम को, उस तरह के फ़ेल को कहते हैं fail mazi baeed। अब देखिए यहाँ पर ज़रा ट्रिक बता दूँ मैं, fail mazi qareeb को पहचानने का जो ट्रिक है ना वो ये है कि आपको Mazi mutlaq के आखिर में यानी कि लास्ट में है नहीं तो है, ये दोनों दिखाई देगा। Mazi mutlaq किसे कहते हैं, जिस काम को ख़त्म होना पता ना हो, मतलब वो काम कब ख़त्म हुआ नहीं पता है, जैसे कि महमूद आया साजिद गया, तो अब Mazi mutlaq के ही लास्ट में अगर आप लोग है लगा देते हैं ना तो वो हो जाता है fail mazi qareeb। जिस फ़ेल के लास्ट में आप लोग है देखेंगे उसको आप लोग mazi qareeb टिक कर दीजिएगा बिना सोचे समझे, क्योंकि महमूद आया, पहले महमूद आया था ना, अब महमूद आया के लास्ट में आप है लगा दीजिए तो क्या हो गया, महमूद आया है, ये हो गया fail mazi qareeb। Mazi mutlaq के आखिर में अगर आप लोग है नहीं तो ये है लगा देते हैं तो वो हो जाता है mazi qareeb, fail mazi qareeb, ठीक है। तो ये माजी fail mazi qareeb के पहचानने का ट्रिक है कि Mazi mutlaq के लास्ट में है लगा दो, नहीं तो ये वाला है लगा दो, ठीक है। साजिद गया है, पहले सा, पहले था साजिद गया तो वो हो जा रहा था fail mazi mutlaq, लेकिन साजिद गया लास्ट में है लगा दीजिए, ये वाला है लगा दीजिए, साजिद गया है लास्ट में लगा देने पर ये हो जा रहा है fail mazi qareeb। तो fail mazi qareeb के लास्ट में या तो आप लोग है देखेंगे, नहीं तो ये वाला है देखेंगे, तुरंत टिक कर दीजिएगा अगर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा तो। तीसरा देखिए Mazi baeed, मतलब मैं आप लोग को बताई ही, जिस काम को ख़त्म हुए बहुत देर हो चुका हो उस तरह के काम, उस तरह के फ़ेल को कहते हैं fail mazi baeed। जैसे कि महमूद आया था, साजिद गया था, उसने कहा था। महमूद आया था यानी कि बहुत पहले आया था, साजिद गया था यानी कि बहुत पहले जा चुका है, गया था, ये मतलब ये काम बहुत पहले हो चुका है, बहुत देर हो गई है ये काम हुए, ठीक है ना। तो इस तरह के क्या, इस तरह के फ़ेल को क्या कहेंगे, fail mazi baeed कहेंगे। और इसका पहचानने का ट्रिक क्या है, fail mazi mutlaq जो है ना उसके आखिर में यानी कि लास्ट में था लगा होगा, नहीं तो थे लगा होगा, नहीं तो थी लगा होगा। जैसे कि महमूद आया था, पहले था महमूद आया, महमूद आया ये हो जा रहा था fail mazi mutlaq, लेकिन महमूद आया के लास्ट में क्या लगा दीजिए, थे लगा, था लगा दीजिए, तो महमूद आया था, लास्ट में क्या लग गया, था। तो जब लास्ट में था लग गया ना तो ये हो जाएगा fail mazi baeed, यानी कि fail mazi baeed का पहचानने का ट्रिक है कि Mazi mutlaq के लास्ट में था लगा होगा, नहीं तो थे लगा होगा, नहीं तो थी लगा होगा, ये याद रखिएगा। साजिद गया था, सलीमा आई थी, ठीक है, उसने कहा था, वह बोली थी, ये काम बहुत पहले हो चुका है, यानी कि काम को ख़त्म हुए बहुत देर हो चुका है, तो इस तरह के काम को कहेंगे fail mazi baeed। Last में याद रखिएगा था, थे, थी रहेगा, पहचानने का ट्रिक है। चौथा है mazi istimurari। Mazi istimurari कहते हैं उस तरह के काम को, उस तरह के फ़ेल को जो गुजरे ज़माने में कुछ अरसे तक जारी था, यानी कि पास्ट टाइम में वो काम कुछ समय तक लगातार होता था, उस तरह के काम को कहते हैं mazi istimurari। जैसे कि महमूद आया करता था, इसे पता क्या चल रहा है कि महमूद का जो आने का काम है वो पहले जारी था, मतलब पास्ट टाइम में वो आया करता था, यानी कि हमेशा वो आया करता था, मतलब ये लगातार आता था। मतलब इससे, इस एग्जाम्पल से हमें ये पता चल रहा है ना कि ये काम महमूद जो आने का काम करता था ये पास्ट टाइम में यानी कि गुजरे हुए ज़माने में कुछ अरसे तक जारी था, यानी कि लगातार ये काम होता था। तो इस तरह के काम को क्या बोलेंगे, mazi istimurari कहेंगे, ठीक है। उसी तरह है एक और एग्जाम्पल, साजिद बस से जाया करता था। साजिद जो है ना बस से जाया करता था, इससे पता क्या चल रहा है कि ये जो काम होता था, साजिद जाने का काम करता था, पास्ट टाइम में लगातार करता था, मतलब ये काम पास्ट टाइम में जारी था, होता था इस तरह का काम। तो इसको क्या बोलेंगे, इस तरह के काम को बोलेंगे, इस तरह के फ़ेल को fail mazi istimurari कहेंगे, ठीक है। और इसके पहचान, इसका पहचानने का ट्रिक क्या है, Mazi mutlaq के आखिर में आप लोगों को ता था, ते थे, नहीं तो ती थी दिखाई देगा। Mazi mutlaq है महमूद आया, अब इसी महमूद के, महमूद आया के लास्ट में क्या लगा दीजिए, ता था, यानी कि महमूद आया करता था, महमूद आया करता था, ठीक है। लास्ट में ता था लग गया ना, देखिए ता था, तो, तो ये हो गया ता था, ते थे, ती थी। तो जिस भी Mazi mutlaq के लास्ट में ता था, ते थे, ती थी दिखाई देगा उसको आप लोगों को बिना सोचे समझे mazi istimurari टिक कर देना है। याद रखना है ता था, ते थे, मतलब जो काम पास्ट टाइम में जारी था उस तरह के काम को fail mazi istimurari कहते हैं। तो I hope आप लोगों को चार ये टाइप समझ में आ गया होगा, और दो टाइप बचा हुआ है वो ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आसानी से समझ में आ जाएगा। सबसे पहले अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग आगे समझते हैं। देखिए पांचवा टाइप है fail mazi shakiya, या फिर इसको ehtemali भी कहते हैं, यानी कि fail mazi ehtemali। और छठा है fail mazi तमन्नाई या फिर fail mazi shartiya। तो समझिए कि fail mazi shakiya किसे कहते हैं, जिसको हम लोग fail mazi ehtemali भी कहा, कहा मतलब आप बोल सकते हैं कह सकते हैं, fail mazi ehtemali बोला जाता है इसको, ठीक है। कहीं कहीं आप लोग एग्ज़ाम में पूछ देगा कि fail mazi ehtemali दर्ज ज़ैल में से कौन है, या फिर fail mazi shakiya दर्ज ज़ैल, दर्ज ज़ैल में से कौन है। तो दोनों में से कोई भी दे आप लोग को कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि fail mazi shakiya को ही fail mazi ehtemali कहते हैं, ठीक है। तो fail mazi shakiya उस तरह के फ़ेल को कहते हैं जिसमें शक पाया जाए, यानी कि फ़ेल में शक, काम में शक हो कि पता नहीं ये काम हो रहा होगा कि नहीं हो रहा होगा, जिस काम में शक हो उस तरह के काम, उस तरह के फ़ेल को fail mazi shakiya कहते हैं। जैसे कि महमूद आया होगा, महमूद आया होगा, पता नहीं अब वो आया है कि नहीं आया है, लेकिन हाँ महमूद आया होगा, कंफर्म नहीं है, शक पाया जा रहा है। तो इस तरह के फ़ेल को क्या बोलेंगे, fail mazi shakiya. उसी तरह है साजिद गया होगा, सलीमा सोई होगी, ठीक है, तुम बोले हो गए ऐसा। तो जिसमें शक पाया जाता है जिस फ़ेल में, उस फ़ेल को क्या कहते हैं, fail mazi shakiya। और इसका, इसको पहचानने का जो ट्रिक है ना वो है कि Mazi mutlaq के आखिर में आप लोगों को होगा, नहीं तो होगी, नहीं तो होंगे दिखाई देंगे, ठीक है। Mazi mutlaq था महमूद आया, ठीक है। अब महमूद आया के लास्ट में, आखिर में आप लोगों को होगा लगा होगा, नहीं तो होगी लगी होगी, नहीं तो होंगे लगे होंगे। तो महमूद आया होगा, देखिए महमूद आया, ये पहले Mazi mutlaq था, लेकिन लास्ट में क्या लगा दिया गया, होगा, तो होगा लगा दिए, महमूद आया होगा, तो ये क्या हो गया, mazi shakiya, यानी कि fail mazi shakiya हो गया, ठीक है। सलीमा गई होगी, तो लास्ट में क्या लग गया, सलीमा गई होगी या फिर सलीमा सोई होगी, तो सलीमा सोई होगी, तो लास्ट में क्या है, होगी दिखाई दे दिया ना, होगी या फिर होगा या फिर होंगे, जिस भी फ़ेल के लास्ट में दिखाई दे उसको आप लोगों को बिना सोचे समझे mazi shakiya टिक कर देना है, ठीक है। तो ये हो गया mazi shakiya को पहचानने का ट्रिक। छठा है mazi tamannaai या फिर shartiya किसे कहते हैं, उस तरह के फ़ेल को कहते हैं जिसमें तमन्ना या फिर शर्त पाया जाता हो, तमन्ना ख्वाहिश हो या फिर शर्त हो। जैसे कि काश महमूद आया होता, तमन्ना है, काश महमूद आया होता, ठीक है। तो इस तरह के फ़ेल को क्या बोलेंगे, fail mazi tamannaai। या फिर एक और एग्जांपल लीजिए, साजिद गया होता, अगर स्टार्टिंग में अगर मैं लिखना भूल गई हूँ, अगर साजिद गया होता तो उसे भी किताब मिलता। तो यहाँ पर शर्त पाया जा रहा है ना कि अगर साजिद गया होता तो उसे किताब मिल जाता या फिर उसे गिफ्ट मिल जाता, जो भी है। अगर महमूद पहले आया होता तो उसका मतलब उसका ट्रेन नहीं छूटता, उसे ट्रेन मिल जाती, ठीक है, बस मिल जाती वगैरह वगैरह। तो जिसमें तमन्ना हो, शर्त हो, उस तरह के फ़ेल को कहते हैं fail mazi tamannaai। और इसको पहचानने का जो ट्रिक है वो है Mazi mutlaq के आखिर में सिर्फ ता लगा होगा, नहीं तो ते लगा होगा, नहीं तो ती लगा होगा। जैसे कि काश महमूद आया होता, लास्ट में क्या है, ता लगा हुआ है, ठीक है। पहले था महमूद आया Mazi mutlaq, लेकिन लास्ट में क्या लगा दिया गया, होता। काश महमूद आया होता, लास्ट में क्या है, ता, तो इसको बोलेंगे माजी तमन्नाई। अगर साजिद गया होता, सलीमा आई होती, ठीक है, वे लोग गए होते, लास्ट में क्या रहे, ता ते ती। जिस भी फेल के लास्ट में आएगा उसको कहेंगे माजी तमन्नाई। और जिस भी फेल के लास्ट में होगा, होगी या फिर होंगे आएंगे, वो लोग चले गए होंगे, वो चली गई होगी, ठीक है, तुम बोले होगे, तो लास्ट में होगा, होगी या फिर होंगे रहेगा तो उसको mazi shakiya बोलेंगे। तो ये हो गया टोटल छः टाइप fail mazi के छः टाइप यानी कि छः किस्मों को मैं आप लोगों को बता दी। हर एक एक टाइप को आप लोग डीपली समझ गए। अब एक भी क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में इस टॉपिक से रिलेटेड पूछेगा ना तो एक भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आइएगा, हर एक क्वेश्चन का आंसर एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट बनाकर आइएगा। तो I hope आप लोगों को आज की इस वीडियो में जो कुछ भी समझाई समझ में आया होगा, हर एक एक पॉइंट। कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कन्फ्यूजन को क्लियर कर दूँ। बाकी जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक करें, शेयर कर दे। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाती हूँ समझ में आता है तुरंत लाइक करके शेयर कर दिया करें अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और सभी लोगों का भला हो। फिलहाल अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक है, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।